Hello everyone, welcome back to my channel. कैसे हो आप सभी लोग? आशा करती हूँ सब लोग बहुत ज़्यादा अच्छे होंगे, अपना ख्याल रख रहे होंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, ये व्लॉग है बुधवार का और अभी शाम के बज रहे थे करीब करीब छः बज चुके थे या बजने वाले थे, एग्जैक्ट नहीं मैंने देखा था क्योंकि बस वही बच्चों को स्कूल से लेकर के आई, थोड़े बहुत काम निपटाएँ और इसके बाद से ये कल के धुले हुए कपड़े थे तो बस इनको फ़ोल्ड करने बैठ गई थी यहाँ पे मैं, क्योंकि ना मौसम ख़राब सा था जैसा कि आपने पिछले व्लॉग में देखा होगा, तो मैंने स्टैंड पे ही डाल दिए थे कपड़े और इसलिए अभी ये सारे सूख गए थे। रात भर मैंने फ़ैन चला करके रखा था और फिर दिन में कुछ और ही करने लग गई थी, मतलब कुछ प्रॉब्लम हो गई थी घर में, तो बस इन सब में भी टाइम नहीं मिला। मतलब मैं शुरू करने वाली थी व्लॉग सुबह से ही, लेकिन कुछ रीज़न्स की वजह से नहीं कर पाई, फिर मैंने शाम से स्टार्ट किया। तो बस यहाँ पे कपड़े वगैरह फ़ोल्ड करने के बाद अभी दक्षिता को बैठ गई हूँ पढ़ाने के लिए, क्योंकि इसके काम आजकल बहुत ज़्यादा हो जा रहे हैं, काम ज़्यादा हो जा रहे हैं और बच्चों की लिखने की स्पीड जो होती है नॉर्मल वही है, तो इस वजह से ना कुछ एक काम पेंडिंग रह जा रहे हैं। तो बस वही मैम ने बोला था, तो मैंने बोला उनको कि आप मोबाइल पे भेज दिया करो, मैं घर पे कराऊंगी और क्या कुछ नहीं कर सकती हूँ इस चीज़ में मैं, क्योंकि बच्चे हैं तो वो, वो अपने हिसाब से ही लिख पाएंगे। तो बस करीब करीब आधे घंटे उसको पढ़ाने के बाद, आधे घंटे से थोड़ा ज़्यादा ही लग गया था क्योंकि थोड़ा काम ज़्यादा था और कुछ लिखने का था, तो मैंने उसको छोड़ दिया था कि अपना देख करके लिखे। और बस अभी आ गई थी मैं किचन में, साढ़े सात हो गए थे। तो बस किचन में आकर के सबसे पहले मैंने दक्षिता को दिया दूध पीने के लिए और यहाँ पे लौकी की सब्ज़ी बनानी थी, तो बस वही कट कर रही थी छील करके। यहाँ पे कट हो चुका है और साथ में मैंने एक तरफ दूध भी रख रखा है। दूध मैं शाम को ही ले आती हूँ और कुछ सामान रहता तो मॉर्निंग में ले आती हूँ, लेकिन दूध मैं शाम को ही ले आती हूँ, क्योंकि कभी-कभी होता है ना कि अगर दूध एक्स्ट्रा बच जाता है इन केस तो वो फिर फट ही जाता है। तो इस वजह से शाम तक क्या होता है ना, नेक्स्ट डे के डेट का दूध आ जाता है, तो उस हिसाब से मैं ले आती हूँ। तो इसी टाइम उसको गर्म भी करती हूँ डेली और इसको गर्म करके रख देती हूँ, दूसरे दिन मलाई उतार के दोबारा से अच्छे से गर्म करके तब फिर बच्चे पीते हैं। बच्चे क्या, आरुष रेयरली ही पीता है दूध, लेकिन दक्षिता को डेली चाहिए होता है और बाकी हम लोग चाय में ही यूज़ करते हैं। तो बस यहाँ पे देखिए अभी कुकर मैंने चढ़ा दिया था, कुकर में डाला सरसों का तेल, जीरा, हींग, साथ में हरी मिर्च और लहसुन बारीक काट करके, और जब ये हो गया था तब मैंने इसमें लौकी ऐड कर दी। थोड़ा सा मिक्स करने के बाद नमक डाल दिया है और धीमी आंच पे थोड़ी देर के लिए इसको मैंने भून लिया था एक तरह से। वैसे लौकी तो पानी छोड़ती है। और मसाले में बस मैंने इसमें डाला था हल्दी पाउडर और साथ में मैगी मसाला। मेरे बच्चों को बहुत ज़्यादा पसंद आता है लौकी की सब्ज़ी में, तो मैं एक पैकेट मैगी मसाला ज़रूर इसमें ऐड करती हूँ। तो बस यहाँ पे देखिए सब्ज़ी में सब कुछ मैंने डाल दिया था, बस अब मैगी मसाला डाल करके दो चार चम्मच पानी ऐड कर देती हूँ ताकि वो लगे ना नीचे।
और बस तीन से चार सीटी लगा करके और जब हो जाता है तब इसको खोल करके थोड़ा सा सुखा लेती हूँ, क्योंकि ना लौकी पानी छोड़ती ही है। तो पानी बस मैं दो से चार चम्मच ही इसीलिए डालती हूँ ताकि ज़्यादा पानी वाला ना हो जाए, नहीं तो कोई फ़ायदा नहीं होता है, फिर वो गैस भी खर्च होता है। और तीन चार सीटी में ना बहुत अच्छे से पकती है मतलब ओवर कुक भी नहीं होती है। यहाँ की लौकी ऐसे ही रहती है, लेकिन कभी कभी होता क्या है ना कि मतलब ज़्यादा नरम लौकी रहती है तो वो गल भी जाती है, लेकिन ये वाली लौकी जो है ऐसे ही बढ़िया से बन जाती है। और बस यहाँ पे धनिया वगैरह जब मैं स्कूल से लेकर के आई थी बच्चों को तभी साफ़ करके पानी में भिगो करके धो करके रख दिया था मैंने। अभी पानी उसका निकल गया था तो बस उसको मैंने किचन टॉवल में लपेट करके फ्रिज में रख दिया है। अब वो एक हफ़्ते तक तो चल ही जाएगा आराम से। और बस सब्ज़ी एक तरफ रख करके, सब्ज़ी ऑलमोस्ट हो गई थी, मैंने सारे बर्तन जो धुले हुए थे पहले के इन सबको बास्केट में लगाया और बस अब लगाने जा रही हूँ आटा, क्योंकि हस्बैंड को खाना नहीं है तो बहुत कम ही आटा आज लगाना है। हस्बैंड कहीं गए हुए हैं, वो रात तक आएँगे, मतलब साढ़े नौ दस बजे तक, तो खाना खा के आने वाले थे। तो बस हम ही तीन लोग थे, तो बस थोड़ा सा ही आटा भी लगाना था और टोटल पाँच छः रोटियाँ ही बनानी भी थी, तो बस उसी हिसाब से मैंने थोड़ा सा आटा लगा करके तैयार किया। और जब तक आटा सेट हुआ तब तक जो बाकी के बर्तन थे उनको मैंने वॉश कर लिया। जैसे बच्चों का लंच बॉक्स था और इसके अलावा राइस थोड़ी सी बची थी तो उसको कढ़ाई में फिर से गर्म किया था आरुष खाने के लिए, तो इस वजह से वो कढ़ाई भी निकली हुई थी। तो बस इन सबको धोया मैंने और ये सब कर रही थी तब ये पूछ करके मेरे से गया है कि हेयर कटिंग करानी है, स्कूल में बोल रहे हैं। मतलब आजकल के स्कूलों का समझ में नहीं आ रहा है कि मतलब बाल ज़रा सा लंबे हो नहीं रहे हैं, एक महीने में दो दो बार ये लोग बोल दे रहे हैं हेयर कटिंग कराने के लिए। मतलब सर में बाल होने भी तो चाहिए तब तो कटेंगे, लेकिन कौन समझाए। बस वही चला गया था इस टाइम कटाने के लिए और बस मैंने गीज़र ऑन कर दिया था कि आकर के नहा लेगा अपना तुरंत के तुरंत। और यहाँ पे बस मैं लग गई थी रोटी सेकने के लिए और बस ये था कि बस वो आए नहा करके तब हम लोग तुरंत खाना खाएं। वैसे बन गया था साढ़े आठ तक सारा खाना बन गया था, किचन भी साफ़ हो गया था, लेकिन हुआ क्या था ना कि उसको लेट लग गया था, शायद कोई पहले से उधर था तो इस वजह से उसको आते आते लेट हो गया। तो इसी वजह से मैंने सारे काम सोचा कि निपटा ही लेती हूँ जो जो है किचन के। वैसे बर्तन तो बहुत ज़्यादा नहीं थे क्योंकि थोड़े बहुत मैंने धो लिए थे और बस ये थोड़े बहुत जो खाना बनाने के बाद जो निकलते हैं नॉर्मल, तो इन सबको धो लेती हूँ साथ के साथ। चकला बेलन तो मैं तुरंत के तुरंत धो लेती हूँ क्योंकि हमारे यहाँ ये है ना कि इसको जूठे बर्तन में नहीं डालते हैं, तो बस इसीलिए सबसे मतलब रोटी बनाने के बाद सबसे पहला काम मेरा ये होता है चकला बेलन में धो करके रख देती हूँ। और बस देखिए यहाँ पे ये सारे काम हो गए थे, तो बस साथ के साथ मैंने किचन को भी अच्छे से कर लिया क्लीन। बस नॉर्मल ही पोंछना था क्योंकि हफ्ते में एक दो बार अच्छे से डीप क्लीनिंग करते रहती हूँ तो बहुत ज़्यादा गंदा नहीं रहता है। बस ये छोटा-छोटा यही सब चीज़ अगर डेली लाइफ में इंक्लूड कर लो ना तो हमारा काम डेली के लिए जो रहता है वो बढ़ता नहीं है। और आज इस टाइम जो था लाइट ठीक-ठाक थी क्योंकि मौसम भी ठीक था इसलिए। और इसके एक दिन पहले क्या था ना, मतलब बहुत ज़्यादा बारिश हुई थी, लेकिन आज का मौसम ठीक ठाक था, मतलब थोड़ी गर्मी भी थी। और बस यहाँ का मौसम तो ऐसा ही चलता रहता है, मतलब कभी-कभी बहुत तेज़ धूप की बर्दाश्त ना हो और कभी-कभी होता ऐसा है कि बिल्कुल मतलब धूप रहती है, अचानक से बादल लग के बारिश आ जाती है। तो ऐसे में होता क्या है ना, बहुत से काम फिर बिगड़ जाते हैं। मतलब अगर कपड़े हैं छत पे तो वो हो गया, बच्चों को स्कूल ले लाने के टाइम पे ना तो अक्सर ही हो जाता है। और आज ऐसा ही हुआ था, मतलब एक घंटे के लिए बादल लगा था और उसी में थोड़ा बहुत बारिश हो करके फिर धूप हो गई थी। तो बस यहाँ पे आरुष आ गया था और वो चला गया था नहाने, और नहा करके आया तो बस अभी हम तीनों बैठ के यहाँ खा रहे हैं खाना। और साथ में चल रहा था टीवी में कुछ कार्टून, क्योंकि बच्चों के हिसाब से ही आजकल देखना पड़ता है और इस टाइम दक्षिता ही देखती है। और बस अब मैं मिल रही हूँ आपसे नेक्स्ट डे सुबह, मतलब ये है थर्सडे की क्लिप। और बस अभी आ गई हूँ किचन में। अभी क्या करीब आधे घंटे पहले से ही आई थी। दूध गर्म हो गया, राइस बना लिया है मैंने और साथ में आलू वगैरह कट कर लिया था। तो बस अभी सब्जी में लगा दिया है छौंक यहाँ पे। बस सिंपल आज आलू भुजिया ही बना रही हूँ और कोई सब्जी नहीं। और साथ में फ्राइड राइस बनाऊँगी, तो इस वजह से पहले मैंने चावल चढ़ा दिया था। जब तक चावल पका तब तक आलू को मैंने छील करके काट करके धो करके रख लिया था। और बस चावल हो गया तो मैंने बस अभी चढ़ा दी है कढ़ाई, क्योंकि सेम कढ़ाई में मुझे फ्राइड राइस भी बनाना है। तो बस ये है कि सुबह थोड़ा सा मतलब अगर टाइम से उठ जाओ तो ये सारी चीज़ें हो जाती हैं, नहीं तो ये होता है ना कि फिर दो कढ़ाई तीन कढ़ाई ऐसे यूज़ करना पड़ जाता है। हालांकि है मेरे पास, लेकिन टाइम था तो मुझे ये था कि सेम कढ़ाई में ही मैं कर लूँगी। और इधर देखिए कुकर का प्रेशर निकल गया था, तो बस उसका ढक्कन हटा करके और बस थोड़ा उसको चावल को मैंने मिक्स कर दिया था ताकि वो ठंडा भी होता रहे साथ के साथ। और सब्जी में मैंने डाला था बस साथ में हल्दी पाउडर, मिर्ची पाउडर बहुत ज़रा सा, और बीच में मैंने झाड़ू वगैरह लगा लिया था जब तक सब्जी पका था धीमे आंच पे। और बस झाड़ू वगैरह लगा के आने के बाद मैंने सब्जी को खाली किया और इसमें अब मैं बना रही हूँ फ्राइड राइस। तो बीन्स और गाजर तो मैंने रात में ही कट कर लिए थे और बस प्याज इस टाइम मैंने कट किया है। तो यहाँ पे बस अभी इन सबको लगा दिया है तड़का। मिर्ची नहीं मैंने डाली थी क्योंकि जो शेज़वान फ्राइड राइस मसाला है उसमें ऑलरेडी मिर्ची रहती है, तो एक भी मिर्ची डाल दो ना तो दक्षिता खाती नहीं है। और ये रहता है ना कि अगर बच्चे स्कूल ले जा रहे हैं तो कम से कम टिफ़िन फिनिश करके आएँ। आरुष को तो थोड़ा रहता है कि तीखा रहे, लेकिन फिर ये रहता है ना कि अगर मिर्ची डाल दो तो फिर दक्षिता को प्रॉब्लम हो जाएगी, इसलिए मैंने नहीं डाला था। तो बस यहाँ पे देखिए सब्जियाँ हल्की सी बस पकाई थी मैंने, मतलब क्रंचीनेस जो होता है सब्ज़ी का वो रहना चाहिए। तो बस सब्ज़ी हल्की सी पक गई थी, इसमें मैंने डाल दिया चावल, साथ में डाल दिया था शेज़वान फ्राइड राइस का मसाला थोड़ा सा, और बस ये सब अच्छे से भून लिया था थोड़ा सा हाई फ्लेम पे ही। और लास्ट में बस अभी यहाँ पे कट करके डाल रही हूँ हरा धनिया, और बस धनिया डाल करके अच्छे से मिक्स कर दिया था पूरे राइस में। और बस यहाँ पे कर दिया था गैस को बंद, हमारा फ्राइड राइस हो गया था तैयार।
हेलो एवरीवन, कैसे हो सभी लोग? तो बज गए हैं ग्यारह बजने वाले हैं, दस मिनट बाकी है। बस सारे काम हो चुके हैं फिनिश। स्कूल से छोड़ करके आई और आज मतलब बिना बैठे बस नाश्ता किया मैंने और झटपट लग गई कामों में। तो किचन अच्छे से क्लीन हो गया, सारे बर्तन मैंने धो दिए हैं, बस मशीन लगा रखी है, कपड़े भी ऑलमोस्ट धुल चुके हैं, बस खंगाल करके सुखा, खंगाल ही रही हूँ मतलब मशीन में ही, बस सुखाना बाकी है। ये वाला रूम भी मैंने सेट कर लिया है, बस थोड़ी सी डस्टिंग करनी है, मतलब थोड़ा सा सूखे कपड़े से सारा पोंछना है, बेड का जो हेड कंपार्टमेंट वगैरह होता है ये सब। ये वाला भी रूम मैंने अच्छे से सेट कर लिया है सारा कुछ। और जो कपड़े धोने वाले थे वो तो धोने में चले गए हैं। और बस ग्यारह बजने में, ये घड़ी थोड़ी सी फास्ट है, पाँच मिनट फास्ट है, तो अभी ग्यारह बजने में पाँच मिनट कम है। इतनी छोटी छोटी वॉल क्लॉक है ना हमारी कि मतलब अच्छे से कैप्चर ही नहीं हो पाती है कैमरे में। तो वही सोच रही हूँ बस कपड़े सुखा लूँ, बस पोछा नहीं लगा पाई हूँ, लगा लिया था मैंने वो भी, लेकिन लाइट ही बस आ रही है जा रही है, यही चल रहा है, तो इस वजह से भी पोछा नहीं लग पाया। तो वही सोच रही हूँ कि बस अब कपड़े सुखा करके इसके बाद से पोछा लगाऊंगी, उसके बाद से जाऊंगी छत पर डालने। और धूप आज बहुत तेज़ हो रखी है, अच्छे से दिख नहीं रहा है, धूप आज बहुत ते-, तेज़ हो रखी है, गर्मी भी बहुत ज़्यादा है। और बस सारे काम ऑलमोस्ट हो ही गए हैं। तो बस देखिए यहाँ पे सबसे पहले मैंने सोचा डस्टिंग कर लेती हूँ, उसके बाद पोछा लगाऊंगी। तो बस यहाँ पे आ गई थी डस्टिंग करने के लिए। और हुआ क्या है ना, इधर तीन चार दिन से नहीं कर पाई थी, मतलब टाइम नहीं मिल पाया था। तो पहले मैंने सोचा था बेडशीट वगैरह चेंज करूँगी तब करूँगी, लेकिन अभी आज मशीन भर गई थी तो बेडशीट सोच रही थी एक दो दिन बाद चेंज करने के लिए, लेकिन वही होता फिर एक दो दिन में और ज़्यादा गंदा हो जाता। और इन सब पे तो ना दिखता तो नहीं है, लेकिन ना हल्के हल्के डस्ट रहता है, तो इन सबको भी बस सूखे कपड़े से फटाफट से डोर को, ये वार्डरोब का जो डोर है इन सबको एक बार बस अच्छे से सूखे कपड़े से पोंछ दिया था मैंने, क्योंकि ना हल्का हल्का दिखता ही है, मतलब कैमरे में वो कैप्चर नहीं होता है, लेकिन ऐसे अपनी आंखों से देखो ना तो दिखता है, तो फिर वो अच्छा नहीं लगता है। और ये चीज़ आज मैंने सुबह झाड़ू लगाते समय नोटिस करी थी, तभी मैंने सोचा था कि आज इन सबको अच्छे से पोंछ दूंगी। और ये सारी चीज़ें जो हैं डेली वाले में नहीं इंक्लूड होती हैं, ये पंद्रह बीस दिन में, महीने दिन में एक बार मैं ये सारे काम करती हूँ। तो बस यहाँ पे देखिए ये सारा कुछ पोंछ दिया है मैंने। और इसके बाद से एक तरफ मैंने लगा दिए थे कपड़े सूखने के लिए एक स्लॉट, और साथ के साथ लग गई थी पोछा लगाने के लिए भी। बस यही है कि फटाफट से काम अगर करना है तो एक साथ दो तीन काम मतलब करते चलो, तो वो काम जल्दी हो जाता है और हमारे लिए टाइम भी बच जाता है। और बस उसी टाइम में हम जो चाहें अपने हिसाब से कुछ काम कर सकते हैं। अगर हमारा कुछ एक्स्ट्रा शौक़ है तो वो सारी चीज़ें, मुझे रील्स बनाना भी अच्छा लगता है तो मैं ये सारी चीज़ें भी बीच-बीच में करती रहती हूँ, मैं मतलब काम के बीच-बीच में भी।
और
फ्रेंड्स अगर आपने अभी तक मुझे इंस्टाग्राम पे नहीं फॉलो किया है तो मैं अपनी आईडी यहीं पर मेंशन कर दूँगी। मेरी आईडी है Ambika two one zero four.
आप लोग प्लीज़ वहाँ पे भी जाके फॉलो करना। मैं वहाँ पे कॉमेडी वीडियोस भी डालती हूँ, मिनी ब्लॉग्स भी डालती हूँ, तो आप मुझे वहाँ पे भी सपोर्ट करना। तो बस यहाँ पे देखिए ये सारे काम हो चुके थे, मतलब पोछा वगैरह लग गया था, बाहर भी मैंने लगा दिया था पोछा। और बस कपड़े भी सूख गए थे, एक स्लॉट तो मैंने बीच में लगा निकाल दिया था और दूसरा स्लॉट अभी निक मतलब सूख गया था, तो बस अब इसको निकाल करके मैंने टब में भर लिया है। और यहाँ पे ना थोड़ा एक्सटेंशन का मतलब ताम झाम हो जाता है, क्योंकि वॉशिंग मशीन की जो वायर है वो छोटी ही है, मतलब इतना ज़्यादा लंबा नहीं है कि वहाँ तक पहुँचे, तो इस वजह से एक्सटेंशन यूज़ करना पड़ता है। और बस अब यहाँ पे जा रही हूँ छत पे कपड़े फैलाने, क्योंकि नीचे के सारे काम मेरे हो चुके हैं फिनिश। और बस अब जाऊँगी छत पे कपड़े फैलाने। आज का मौसम इतना प्यारा दिख रहा था ना, मतलब मैंने तो बाद में देखा, जब कैमरा सेट किया था मैंने तब नहीं देखा था, बाद में देखा। और बस मैं यहाँ पे किसी से बात भी कर रही थी, इसीलिए मैंने थोड़ा फ़ोन को ऐसे रखा था, क्योंकि वो कै मतलब नहीं आना चाह रही थी कैमरे में, तो इस वजह से मैंने कुछ इस तरह से रखा था फ़ोन को। आ गई हूँ नीचे कपड़े फैला करके। अभी तो चटक धूप थी, लेकिन अभी फिर बादल जैसे लग रहे हैं और टाइम हो रहा है साढ़े बारह। तो सारे काम हो गए हैं फिनिश घर के। अब बस वही थोड़े बहुत रील्स बनाऊंगी और साथ में इस ब्लॉग को एडिट करूंगी, क्योंकि शाम को आठ बजे तक पोस्ट करना है रात में। मतलब मेरी वीडियो एक दिन छोड़ करके, मीन्स एक दिन का गैप रखती हूँ और एक दिन डालती हूँ। जैसे आज वीडियो मैं अपलोड करूँगी, कल नहीं करूँगी, फिर परसों करूँगी, तो ऐसे करके मैं करती हूँ ना, तो मेरा बहुत अच्छे से सब कुछ मैनेज हो जाता है। रोज़ वाले में बहुत ज़्यादा फिर हौश पौश हो जाता था, इस वजह से मैं ऐसे ही अभी routine अपना फॉलो कर रही हूँ। ब्लॉग का भी मतलब मेरा सब कुछ अच्छे से होता है और घर के सारे काम भी बहुत अच्छे से मैनेज हो जाते हैं। तो बस चलिए फ्रेंड्स, इस ब्लॉग में इतना ही, इधर ही एंड करती हूँ इस वीडियो को। अगर ये ब्लॉग अच्छा लगा हो, पसंद आया हो तो लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और मेरे चैनल पर अगर आप नए हैं तो सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा चैनल को, साथ में नोटिफिकेशन बेल को ज़रूर ऑन कीजिएगा ताकि मैं जब भी वीडियो अपलोड करूँ नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। तब तक के लिए bye, take care, thanks for watching.